Hello students, welcome to all of you in this video. स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। और आप जानते हैं कि हम लोग तैयारी कर रहे हैं Patna university common entrance test का। और Patna University के इस कॉमन एंट्रेंस टेस्ट की तैयारी में हम लोग इलेक्टिव पेपर हो चाहे कॉमन पेपर हो, हर एक पेपर के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। आज की इस क्लास में हम लोग Mathematics पेपर के क्लास के बारे में डिस्कस करेंगे। और आज हम लोग ट्रिग्नोमेट्री का सेकंड क्लास करेंगे। ट्रिग्नोमेट्री का फर्स्ट क्लास मैंने आपको बताया था, जिसमें आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो आपका है कि आपको एंगल्स का मेजरमेंट, जो मैंने आपको तीन सिस्टम बताया था, जिसमें सेक्साडेसिमल सिस्टम, सेंटेसिमल सिस्टम और रेडियन सिस्टम, ये तीन सिस्टम के बारे में मैंने उस वीडियो में आपको बताया था। जिसमें मैंने सबसे इंपॉर्टेंट बताया था कि जो क्वेश्चन से रिलेटेड आता है यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस एग्जाम में, वो आपका था कि आपको सिस्टम में बदलने के लिए आता है कि नहीं, मतलब कहने का मतलब आपको रेडियन से डिग्री में बदलने के लिए आता है कि नहीं और डिग्री से रेडियन में बदलने के लिए आता है कि नहीं। उस क्लास का मेन एम ये था कि आपको radian to degree and degree to radian आपको सिखा देना है, अगर आप भूल गए हैं तो। बेसिकली हर एक students class twelfth, class eleven, nine, ten सब चीज़ पढ़ के आया है, तो उसके माइंड में सारा कॉन्सेप्ट है, बस उस कॉन्सेप्ट के बारे में थोड़ा सा रिवीजन की आवश्यकता है। और ये सारे क्लासेस का मेन फोकस भी है कि आपको सिलेबस के बारे में पहले बता देना, ताकि आप सिलेबस को लेकर के आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सके। और मेरा काम है सिलेबस के जब मैं तमाम सारे टॉपिक्स को कवरअप कर, मैं जब तमाम सारे टॉपिक्स के बारे में आपको बता देता हूँ, तो जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसके बारे में बेसिक बात को बता देना, क्या कुछ आता है ये मेरा काम है बता देना, और उससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करवाना ये मेरा इंपॉर्टेंट काम है। कारण है कि आप सब चीज़ पढ़ के आए हैं, आपको पढ़ने की उतना क्लासेस अटेंड करने की, या फिर कह सकते हैं जैसे आप क्लासिंग जैसे अपने स्कूलिंग लेवल किया था उतना आपको आवश्यकता यहाँ पर नहीं है, चूँकि टाइम भी उतना नहीं है और साथ में आप उतने ऐसा लाइक भी नहीं है, आप ऑलरेडी अब सब चीज़ पढ़ कर आए हैं। ट्रिग्नोमेट्री के सेकेंड क्लास में जब एंगल से हम लोग बाहर निकलते हैं तो अब एंगल्स के कुछ प्रॉपर्टीज हैं, यानी एंगल्स पे जब हम लोग कुछ डिस्कस करते हैं, जैसे हम लोगों ने उसमें एंगल्स के बारे में जाना कि एंगल्स क्या होता है, एंगल्स को कैसे मेजर करते हैं, एंगल्स का क्या कुछ सिस्टम है। अब हम लोग आज के इस क्लास में एंगल्स के बारे में और भी बहुत कुछ जानेंगे, जो कि कहलाता है trigonometric ratios, trigonometric identities, trigonometric के कुछ वैल्यूज, कुछ स्पेसिफाइड एंगल्स के लिए, उसके multiples एंड सब multiples. ये तमाम सारा जो चैप्टर है वो क्लास 11 का स्पेसिफाइड चैप्टर है, लेकिन हम लोग पूरे स्पेसिफाइड चैप्टर्स को हम लोग को नहीं पढ़ना है, जो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उस इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पार्ट को पढ़ना है। तो क्या कुछ हम लोग को पढ़ना है, क्या कुछ समझना है, इसके बारे में आज के इस क्लास में हम लोग जानेंगे। और इसका जो प्रैक्टिस है, प्रैक्टिस चूँकि इंसान को कहा ही गया है कि प्रैक्टिस से मेक्स परफेक्ट, यानी प्रैक्टिस आपको बहुत ज़्यादा परफेक्ट परफेक्शन देता है, तो आपको एक अच्छा खासा प्रैक्टिस करना है। लेकिन किस टाइप के क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना है, ये तमाम सारा आइडियाज़ आपको मिलता है हमारे प्रैक्टिस सेट से। तो किस प्रकार का प्रैक्टिस आपको करना है, ये तमाम जो सारा प्रैक्टिस प्रॉब्लम का करना है उसका आपको पीडीएफ कंटेंट आपको मिल जाता है, ग्रुप में क्वेश्चंस का सेट मिल जाता है ग्रुप में, तो आपको प्रैक्टिस कर लेना है इस टाइप के क्वेश्चन का, ताकि आपका ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन आपका एंट्रेंस एग्जाम में नहीं छूटना चाहिए। तो आप एंट्रेंस एग्जामिनेशंस के प्रैक्टिसेस के लिए आप हमारे प्रीमियम ग्रुप से जुड़िए। प्रीमियम ग्रुप में जुड़ने का प्रोसेस बेहद ही आसान है, जस्ट 249 का पेमेंट करना होता है। 249 का पेमेंट बहुत ही छोटा सा अमाउंट है, ये बहुत ही मिनिमम अफोर्डेबल अमाउंट है, जो कि हर एक कैंडिडेट को अफोर्ड कर सकता है। और इस अमाउंट के जरिए से वो यूनिवर्सिटी के यानी Patna University के एंट्रेंस एग्जामिनेशन को बहुत बेहतर बना सकता है अपने प्रैक्टिसेस और क्लासेस के सपोर्ट से। तो आइए चलते हैं trigonometric जो ratios है, identities है, ये सारा टर्म क्या होता है और इससे रिलेटेड किस टाइप्स के प्रॉब्लम इस Patna University के एंट्रेंस एग्जामिनेशन में आता है। तो चलते हैं हम लोग डायरेक्टली पीडीएफ के कंटेंट पर और देखते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस का आपको प्रैक्टिस सही तरीके से करना है। सो, जैसा कि जानते हैं जो पीडीएफ कंटेंट है ये बेसिकली हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में है। इसमें मैंने आपको बताया था मेजरमेंट ऑफ एंगल के बारे में बता चुका था। आगे है कुछ जो आपका राइट एंगल ट्रायंगल होता है, राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में कुछ बेसिक जानकारी। राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में जो भी सारी जानकारी या फिर जो भी सारे टॉपिक्स के बारे में आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं उसका बहुत ही बेसिक लेवल से हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। मतलब अगर आपका क्लास टेंथ में, सबसे पहले आपको बता बात बताते हैं कि आपने जो trigonometry का जो बेसिक पढ़ा वो आपने क्लास टेंथ में पढ़ा, उसे आप एक्सपेंड किया क्लास इलेवन में, फिर आप क्लास ट्वेल्थ में trigonometry का बहुत सारा पोर्शन छूट गया था, यानी trigonometry के बारे में उतना डिस्कशन आपको क्लास ट्वेल्थ में नहीं था, फिर आपका डिस्कशन पार्ट वन जैसे क्लासेस में आपका होता है। ट्रिग्नोमेट्री में आप समझ लीजिए कि राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में जानते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में एक बेसिक प्रॉपर्टी समझ लीजिए कि किसी भी एंगल के बारे में, लेट सपोज यहाँ का एंगल थीटा है, अगर इस स्पेसिफाइड एंगल थीटा के बारे में पूछा जाए आपका परपेंडिकुलर कहाँ है, हाइपोटेनस वगैरह कहाँ है, तो ये कॉन्सेप्ट आप समझ से सही से समझ लीजिएगा। तो जो एंगल के अपोजिट में जो साइड होता है उसको हम लोग परपेंडिकुलर कहते हैं, इसके बाद जो 90 डिग्री के अपोजिट में होता है उसको हम लोग हाइपोटेनस कहते हैं, एंड रिमेनिंग जो आपका बच गया ये बेस हो गया। ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट याद रखिएगा राइट एंगल ट्रायंगल का। साथ में ये भी आपको याद रखना है कि हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल्स टू होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ये सारा बात मैं जानता हूँ कि आप ऑलरेडी जान रहे हैं, बस आपको मैं थोड़ा थोड़ा सा बेसिक बताता हूँ ताकि जब मैं प्रॉब्लम को डील करूँगा तो आपको समझ में आना चाहिए। अब आइए समझते हैं जो नेक्स्ट है वो आपका है टी आर रेशियो, यानी trigonometric ratios क्या होता है। trigonometric ratios को समझिए। बेसिकली क्या होता है कि जब हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल होता है और राइट एंगल ट्रायंगल में आप जानते हैं कि जो जो टोटल साइड है वो आपका हाइपोटेनस है, बेस है, परपेंडिकुलर है। अगर हम लोग किसी दो स्पेसिफिक साइड का रेशियो निकालते हैं, ध्यान से समझिएगा trigonometric ratios को, अगर हम लोग किसी दो साइड्स का स्पेसिफिक रेशियो निकालते हैं, लेट सपोज हम लोग एच ले लेते हैं और बी ले लेते हैं, ये दोनों का रेशियो निकालते हैं। रेशियो का कहने का मतलब सिंपल सा डिवाइड करते हैं। लेट सपोज पी और बी का रेशियो निकाल लेते हैं, तो जो रेशियोज होता है वही आपका trigonometric ratios कहलाता है। मतलब साइड का रेशियो, साइड्स का जो रेशियो होता है, यानी एक राइट एंगल ट्रायंगल में जो साइड्स का रेशियो होता है उसी रेशियो को हम लोग कहते हैं trigonometric रेशियो। और हर स्पेसिफिक रेशियो का अपना अपना नाम है। जैसे यहाँ पे हमारा परपेंडिकुलर है, यहाँ पे हमारा बेस है, यहाँ पे हमारा हाइपोटेनस है। अगर आप परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का रेशियो लेते हैं तो इसको हम लोग कहते हैं साइन रेशियो। ध्यान रखिएगा, इसको हम लोग कहते हैं साइन रेशियो। सेम तरीके से अगर हम लोग बेस और हाइपोटेनस का रेशियो लेते हैं तो हमारा कहलाता है कॉसाइन रेशियो। इसके बाद अगर हम लोग परपेंडिकुलर और बेस कर लेते हैं रेशियो तो वो हमारा कहलाता है टेंजेंट रेशियो, यानी टेन रेशियो। इस तरीके से हर रेशियो का अपना अपना नाम है और अगर ये रेशियो किसी एंगल के लिए निकलता है तो वो हमारा कहलाता है स्पेसिफाइड एंगल के लिए। जैसे यहाँ पे हमारा ट्रायंगल है और यहाँ पे हमारा एंगल थीटा है, ये हमारा हो गया इसके लिए परपेंडिकुलर, ये हमारा हो गया हाइपोटेनस, ये हो गया हमारा लिए बेस। अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ जो एंगल थीटा है, अगर थीटा के लिए अगर हम लोग काम करते हैं, मतलब अगर हम लोग मान लेते हैं इस थीटा के लिए हम लोग परपेंडिकुलर और बेस का रेशियो लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा कि यहाँ पे हम लोग इस थीटा के लिए फोर एंगल थीटा, यानी हम लोग यहाँ पे लिया फोर एंगल थीटा के लिए पी और बी का रेशियो लिया, तो पी और बी रेशियो को हम लोग क्या कहते हैं, टेन का रेशियो है, और टेन रेशियो चूंकि इस थीटा एंगल के लिए लिया गया तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, पी बाई बी को इस केस में कहेंगे टेन थीटा। तो यही आपका है trigonometric ratio. Trigonometric ratio को हमने समझा, trigonometric रेशियो का मतलब होता है किसी दो साइड का रेशियो लेना, और अगर ये एंगल किसी स्पेसिफाइड एंगल के लिए लिया जाता है, यानी जैसे यहाँ पे थीटा के लिए लिया जाता था, तो वो एंगल आपका उस रेशियो के साथ अलाइन हो जाता है, जैसे यहाँ पे हो गया टेन थीटा। तो ये आपका trigonometric रेशियो है। ध्यान रखिएगा जब आपका trigonometric रेशियो जब आपका trigonometric रेशियो किसी एंगल के लिए लिया जाए तो वो आपका क्या बन जाता है, फंक्शन बन जाता है। जैसे यहाँ पे हमने रेशियो लिया, टेन का रेशियो लिया, थीटा के लिए लिया, तो ये हमारा टेन थीटा फाइनली क्या होगा, ये हमारा trigonometric फंक्शन हो गया। ध्यान रखिएगा। तो trigonometric फंक्शन बेसिकली चैप्टर है क्लास 11 में, तो आशा करते हैं trigonometric फंक्शन एग्जैक्टली होता क्या है ये मतलब को आप जरूर समझ गए होंगे। ये हमारा trigonometric ratios का मतलब होता है। तो कुछ trigonometric रेशियोज है जिसके बारे में समझिएगा, जैसे यहाँ पे साइन थीटा का मतलब होता है P by H, cos theta का मतलब B by H, tan theta का मतलब होता है पी बाई बी। इसके बाद कुछ और भी रिलेशन है trigonometric रेशियोज के बीच में, कुछ रिलेशन है, और रिलेशंस में समझिएगा कि साइन थीटा का मतलब होता है वन बाई कॉसेक थीटा। ये भी सारा कॉन्सेप्ट आप जानते हैं, इससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूलाज है वो फार्मूलाज आपको ग्रुप में मिल जाएगा। कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट के बारे में बात करते हैं, जैसे cosec theta into sine theta equal to one होता है, sec theta into cos theta equal to one होता है, cot theta into tan theta equals to one होता है। इसके बाद कुछ और भी जो रेशियोज है, ये आपने अभी रेशियोज के बारे में पढ़ा कि trigonometric रेशियोज क्या होता है, trigonometric फंक्शन क्या होता है, ये बात आपने पढ़ा। अब आइए और कुछ भी और कुछ पढ़ते हैं trigonometric रेशियोज एंड फंक्शन से आगे हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैंने आपको एंगल बताया, एंगल के बाद हम लोग trigonometric रेशियो में इंटर किए, रेशियो में इंटर करने के बाद हम लोग trigonometric फंक्शन में इंटर किए, trigonometric फंक्शन के आगे बढ़ते हैं। फंक्शन का सिंपल सा मतलब समझते हैं। फंक्शन का सिंपल सा मतलब होता है कि जो वेरिएबल काम करता है उसी के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। जैसे यहाँ पर अगर हम लोग लिखे टेन थीटा, तो टेन थीटा में वेरिएबल क्या है, थीटा, यानी थीटा का वैल्यू अगर चेंज करते हैं तो पूरा टेन थीटा का वैल्यू चेंज करेगा। यानी यहाँ पे काम करने कौन काम करने वाला जो पार्टी है वो आपका थीटा है, और ये टेन थीटा आपका पूरा क्या कहला गया, फंक्शन हो गया, मतलब इसमें कुछ काम हो रहा है, इसलिए टेन थीटा को हम लोग क्या कर दिए, फंक्शन कर दिए। अब क्या होता है, जब हम लोग कुछ जब हम लोग trigonometric रेशियो के बीच में कुछ रिलेशन फिट करते हैं, यानी अगर हम लोग trigonometric रेशियो के बीच में कुछ ऐसा trigonometric रेशियोज के बीच में कुछ ऐसा पेयर लगाते हैं, रिलेशन लगाते हैं, जिसमें क्या होता है कि आपका राइट एंड लेफ्ट साइड, यानी ये आपका, इसको हम लोग जाते हैं, इसको हम लोग लेफ्ट हैंड साइड करते हैं, इसको हम लोग राइट हैंड साइड करते हैं। तो अगर हम लोग कुछ trigonometric रेशियोज के बीच में रिलेशन लिखे इस तरीके से कि एल एच एस और आर एच एस बराबर हो जाए, तो वो आपका क्या कहलाता है, trigonometric identities कहलाता है। ध्यान से समझिएगा, चाहे वो किसी भी एंगल के बारे में बात हो। जैसे यहाँ पे अगर मैंने लिखा sine square theta plus cos square theta equals to one मैंने यहाँ पे लिखा। तो यहाँ देख रहे हैं कि मैंने एक trigonometric रेशियो दो trigonometric ratios के साथ में रिलेशन तैयार किया और रिलेशन तैयार करने के बाद यहाँ मैंने कहा कि sine square theta plus cos square theta equals to one. तो अगर sine square plus cos square theta ये आपका कहलाया L H S value and ये आपका इक्वल टू के साइड इधर कहलाया आपका आर एच एस वैल्यू। तो अगर sine square plus cos square theta का वैल्यू अगर आर एच एस के एक के बराबर हो जाता है, इसका मतलब ये जो रिलेशन है, ये आपने जो trigonometric रेशियो का जो रिलेशन कहा sine square cos sine square theta plus cos square theta equal to one, अगर ये आपका वैलिड हो जाता है किसी भी एंगल के लिए, यानी थीटा चाहे हम लोग कोई भी एंगल ले ले, तीस ले ले, पचास ले ले, सत्तर, अस्सी, नब्बे, कुछ भी एंगल के लिए ले ले, अगर ये फॉलो कर जाता है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, trigonometric identities कहते हैं। तो आशा करते हैं कि आप trigonometric रेशियो को समझ गए होंगे, trigonometric फंक्शन को समझ गए होंगे, इसके बाद आप साथ में trigonometric identities को समझ गए होंगे। तो कुछ प्रॉब्लम आपको मिलता है trigonometric ratios पे, कुछ फंक्शन पे, कुछ identities पे, तो ये सारा प्रॉब्लम आसान होता है। आप देख सकते हैं trigonometric identities के बारे में बताया तो कुछ इंपॉर्टेंट trigonometric identities है, जैसे sine square theta plus cos square theta equal to one करने का मतलब यहाँ थीटा का कोई भी वैल्यू रख दीजिए, ये हमेशा इस पर वैलिड होता है। सेम तरीके से one plus sine square theta equal to sec square theta, one plus cot square theta equal to cosec square theta. इसके बाद जब आपको trigonometric identities का कुछ मतलब आपको समझ में आ जाता है तो trigonometric identities का मतलब समझने के बाद आपको क्वाड्रेंट के बारे में पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होना ही चाहिए। और मैंने क्वाड्रेंट के बारे में आपको बताया भी था कि ये जो पूरा कॉपी है या ये जो पूरा प्लेन है इसको फोर पार्ट्स में डिवाइडेड किया है, ये आपका first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. और ये भी मैंने बताया था आपको पिछले क्लास में एंगल्स जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो बता रहा था कि इसका वैल्यू क्या होता है, रिपीट होता है। तो ये आपका जीरो से नाइन्टी के बीच में, ये आपका ninety to one eighty, one eighty to two seventy and two seventy to आपका थ्री सिक्सटी डिग्री का। ये आपका हर एक क्वाड्रेंट का अपना अपना वैल्यू होता है, जिसमें फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे रेशियो पॉजिटिव होते हैं। कहने का मतलब है कि जो जो सारे रेशियो आएंगे इस फर्स्ट क्वाड्रेंट में, जैसे आपका रेशियो के बारे में बात किया तो आप जानते हैं कि साइन को रेशियो कहते हैं, और जो सारे फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएंगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या आएंगे, जीरो से लेकर के 90 डिग्री तक के बीच का। तो जैसे यहाँ पे अगर 45 डिग्री के बारे में बात की तो साइन 45 वैल्यू का भी क्या होगा, आपका वैल्यू पॉजिटिव होगा। यानी आपको एमसीक्यू क्वेश्चन में पूछा जाता है, अक्सर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि वैल्यू पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा, तो ध्यान रखिएगा पॉजिटिव निगेटिव के बारे में आइडिया लीजिएगा। जैसे आपसे पूछ दे, लेटर सपोज आपसे पूछ दिया जाए कि साइन वन फिफ्टी डिग्री का वैल्यू क्या होगा, पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा, तो आप जानते हैं कि वन फिफ्टी आपका बेसिकली सेकंड क्वाड्रेंट में पड़ता है और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन ए और कोसाइन का वैल्यू क्या होता है, साइन ए, और इसके बाद आपका क्या कॉसेक का वैल्यू क्या होता है कि आपका साइन ए और कॉसेक का वैल्यू पॉजिटिव होता है। इसका मतलब साइन 150 डिग्री का वैल्यू क्या होगा, पॉजिटिव होगा। मतलब कहने का मतलब है कि आपको पता होना चाहिए कि कौन सा रेशियो का वैल्यू पॉजिटिव होगा, कौन सा रेशियो का वैल्यू नेगेटिव होगा किसी भी एंगल के लिए। और ये कॉन्सेप्ट मैंने एंगल के क्लास में आपको पढ़ाया था, तो आप एंगल वाला क्लास जरूर अटेंड कर ले ताकि एंगल का सारा बेसिक बात आपको पता चल जाए। तो ऑल ओवर ध्यान रखिएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे रेशियो का वैल्यू पॉजिटिव, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक का रेशियो का वैल्यू पॉजिटिव, थर्ड में टैन और कॉट का वैल्यू पॉजिटिव, फोर्थ में आपका सेक और कोसेक का वैल्यू पॉजिटिव। ये आपका रेशियो के बारे में। अब हम लोग जो भी मैंने अभी आपको पढ़ाया यानी रेशियो वगैरह जो भी पढ़ाया, तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है trigonometric रेशियो का वैल्यू निकालना किसी भी एंगल के लिए। जैसे हम लोग एंगल के बारे में डिस्कस करें तो आपको ये आपका बेसिक टेबल है, ये आपको मेमोराइज भी होगा, ये आपको याद भी होगा। अगर आप पीसीएम फैकल्टी से या फिर पीसीएमबी फैकल्टी से आए हैं तो ये आपको 100% याद होगा। रेशियोज़ का वैल्यू किसी एंगल के लिए, जैसे जीरो डिग्री के लिए, तीस डिग्री के लिए, फोर्टी फाइव, सिक्सटी, नाइन्टी के लिए, ये रेशियो का वैल्यू आपको 100% याद होगा। लेकिन एमसीक्यू क्वेश्चन में इस रेशियो से भी कुछ एबव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें कुछ स्पेसिफाइड एंगल्स के लिए आपको वैल्यू पूछा जाता है। जैसे आपसे पूछा जाता है, मान लेते हैं कि साइन 360 का वैल्यू आपसे पूछा जाता है, ये सर आपको इन्फॉर्मेशन यानी ये सर आपके पास जानकारी होनी चाहिए। तो कुछ जो कुछ ऐसे एंगल्स हैं जिसके लिए लगातार आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसका जो पूरा पीडीएफ सेट है, यानी क्वेश्चन का जो पीडीएफ पूरा सेट है कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या क्वेश्चन आना चाहिए, किस प्रकार का आपको आंसर आना चाहिए, ये सारा पीडीएफ आपको ग्रुप्स में मिल जाएगा। तो अभी हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखते हैं जो कि क्वेश्चन आपका बेसिक पे है, trigonometric ratios के बेसिस पे, trigonometric identities के बेसिस पे, जो कि क्वेश्चंस आपको अक्सर पूछा जाता है। जैसे सबसे पहले आपको आना चाहिए trigonometric ratios का फाइंड करने के लिए वैल्यू किसी स्पेसिफाइड एंगल के लिए। जैसे लेटर सपोज हमारे पास एक क्वेश्चन है जिसमें लिखा गया है कॉसेक 390 डिग्री, इसके लिए आपको वैल्यू पता करना है। तो आप जानते हैं, मैंने आपको बताया अभी था एंगल के बारे में कि अगर बहुत बड़ा एंगल मिल जाए तो आप बहुत बड़ा एंगल को रिप्रेजेंट कर सकते हैं two pi plus minus theta के फॉर्म में। ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था पिछले क्लास में। जैसे ये आप कॉन्सेप्ट कब अप्लाई कीजिएगा, जब आपका एंगल का वैल्यू 360 से एबव रहे तो आप इस कॉन्सेप्ट को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम लोग के केस में है कॉसेक 390 डिग्री का हम लोग को वैल्यू निकालना है, तो इसका वैल्यू निकालने के लिए हम लोग किस तरीके से लिखेंगे, तो यहाँ लिख सकते हैं कॉसेक एंड यहाँ पे 390 को लिख सकते हैं टू पाई, टू पाई का मतलब हो जाएगा 360 डिग्री एंड प्लस आपका क्या हो जाएगा 30 डिग्री। और यहाँ पे cosec plus two pi plus thirty degree को आप जानते हैं कि अगर आपका अगर यहाँ पे जो एंगल्स के वैल्यू के चेंज करने के बारे में आपको बता दूं कि अगर यहाँ पे पाई का अगर ऑड मल्टीपल होता है तो वो वैल्यू चेक क्या करता है, चेंज करता है। एंड अगर यहाँ पे पाई का इवन मल्टीपल होता है तो वैल्यू चेंज नहीं करता। जैसे यहाँ पे पाई का क्या, पाई का मल्टीपल टू है और टू आपका कैसा है, इवन नंबर, यानी आपका कॉसेक चेंज नहीं करेगा। अगर यहीं पे अगर रह जाता कि साइन थ्री पाई प्लस थर्टी मान लेते हैं, तो इस केस में आप क्या पाते हैं कि यहाँ पे पाई का मल्टीपल क्या है, इवन ऑड है, यहाँ पे पाई का मल्टीपल ऑड है, इसका मतलब क्या करेगा, साइन चेंज करेगा। तो आपको बता दें साइन जो, जो एंगल जो चेंज करेगा वो आपका, तो यहाँ पे चेंज कर जाता साइन कॉस में, कॉस साइन में। यहाँ ध्यान रखिएगा चेंजिंग करने के बारे में, यहाँ तो चेंजिंग करने के कॉन्सेप्ट में यहाँ समझ लीजिएगा साइन चेंज करता है कॉस में, कॉस चेंज करता है साइन में, ये सारा कॉन्सेप्ट भी आप ऑलरेडी पढ़े होंगे। टैन चेंज करता है कॉट में एंड कॉट आपका चेंज करता है टैन में, सेम तरीके से सेक चेंज करता है कॉसेक में, कॉसेक चेंज करता है सेक में। तो यहाँ का जो प्रॉब्लम है आपका कॉसेक 390 के लिए बात था, तो 390 को हम लोगों ने लिखा टू पाई प्लस थर्टी। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे ये वैल्यू किसके लिए कर रहा है, टू पाई के लिए, तो चेंज नहीं करेगा, यानी इसका फाइनली वैल्यू हो जाएगा कॉसेक थर्टी।
और कॉसेक थर्टी के बारे में अगर बात की जाए तो कॉसेक थर्टी का जो वैल्यू होता है वो आपका क्या होता है, टू होता है, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। चूँकि आप कुछ बेसिक एंगल का वैल्यू जानते हैं तो आप बेसिक एंगल में जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नाइन्टी वगैरह का वैल्यू के बारे में आप इन्फॉर्मेशन रखिए, ताकि जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आए तो आप उसको डील करके आप उसके आंसर को निकाल सकते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का प्रैक्टिस आपको भी करना है ताकि आप trigonometric ratios में बेहतर हो सके। तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में फाइंड आउट कीजिएगा। कॉट फाइव सेवेंटी का वैल्यू निकालिएगा, इसके बाद निकालिएगा आप टाइन नाइन्टी पाई बाई में थ्री का वैल्यू निकालिएगा। ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के प्रैक्टिसेस हैं। बाकी जो क्वेश्चंस का प्रैक्टिसेस का जो सेट है वो मैं आपको ग्रुप्स में भेज दूंगा, तो आप ग्रुप में भेजे गए क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर लीजिएगा ताकि trigonometric ratios का वैल्यू किसी स्पेसिफाइड एंगल के लिए निकालने में आप पूरा ट्रेंड हो जाए, ताकि आपको किसी भी प्रकार का क्वेश्चन दे दिया आपसे छूटना नहीं चाहिए। साथ में कुछ और कॉन्सेप्ट के बारे में समझ लीजिए जो कि जानना आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो कि आपका माइनर मिस्टेक के कारण वो आपका प्रॉब्लम करता है। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन है sine minus eleven pi by में थ्री का वैल्यू निकालना है, यानी अगर आपसे बात की जाए ये जो आपका साइन है बेसिकली क्या है, रेशियो है, ये एंगल के लिए काम कर रहा है, तो ये क्या कहलाया आपका बेसिकली, ये कहला गया आपका trigonometric फंक्शन कहला गया। और अगर आपको trigonometric फंक्शन में अगर निगेटिव वैल्यू दे दे तो समझ लीजिए अगर साइन माइनस थीटा अगर कहीं आपसे पूछ दे तो इसका मतलब होता है माइनस साइन थीटा। ध्यान रखिएगा कहाँ पे ये कॉन्सेप्ट काम करता है, तो जहाँ पे आपका परपेंडिकुलर अवेलेबल नहीं रहेगा, अगर आपका परपेंडिकुलर अवेलेबल नहीं रहता है तो वो वैल्यू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाता है, एंड अगर ये वैल्यू अवेलेबल रहता है तो वो आपका निगेटिव में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे कॉस के केस में कॉस माइनस थीटा के बारे में बात की जाए तो ये आपका क्या हो जाएगा, कॉस माइनस थीटा कहला जाए तो ये आपका क्या कहला जाएगा, कॉस थीटा। ध्यान रखिएगा। टेन के बारे में बात किया टेन माइनस थीटा तो ये आपका कहला जाएगा माइनस टेन थीटा। तो कॉस और इसका अपोजिट यानी कॉस और सेक में ये वैल्यू पॉजिटिव हो जाता है, बाकी सारे केस में ये वैल्यू निगेटिव हो जाता है। ध्यान रखिएगा, ये भी कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है। तो ये सर आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का टाइप था जो मैंने आपको अभी आपको बताया, वो बताया मैंने trigonometric ratios के बारे में और trigonometric फंक्शन के बारे में। कुछ और भी एंट्रेंस एग्जामिनेशंस में पूछा जाता है जो कि बेस्ड होता है trigonometric फंक्शंस पर ही बेसिस पे, तो वो सारा क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी देखने में लगता है, लेकिन आपको वो बेसिकली क्वेश्चन बहुत ही ईजी होता है, बशर्ते कि आपको थोड़ा सा अपना टेक्निकल थोड़ा सा माइंड आपको लगाना होता है। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन है tan four pi minus cos three pi by में टू, एंड फिर आपका क्वेश्चन है minus sine five pi by में टू, और फिर आपका है इंटू में cos two pi by three. इस टाइप के क्वेश्चन आपको मिल जाता है। ये थोड़ा सा बड़ा सा लेंदी क्वेश्चन होता है, लेकिन आपको एमसीक्यू में तमाम सारे ऑप्शंस दिया जाता है कि इसका वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा, वन होगा, टू होगा, क्या कुछ इसका वैल्यू होगा। इस तरीके से आपको चार पांच ऑप्शन मिलते हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना होता है कि trigonometric ratios का वैल्यू फाइंड करने के लिए किसी भी एंगल में थोड़ा सा आपको एक्सपर्ट होना होता है, मतलब थोड़ा सा अच्छा बेहतर प्रिपरेशन करना होता है, अच्छा प्रैक्टिस करना होता है, ताकि आप इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत ही जल्द बहुत ही कम टाइम में आप इसे बना सकते हैं। तो इसके लिए प्रैक्टिसेस की आवश्यकता है, तो प्रैक्टिसेस आपको बहुत ज़्यादा करना है। trigonometric ratios का किसी भी स्पेसिफाइड एंगल्स पे फाइंड आउट करने के लिए। इसके बाद अभी हम लोगों ने पढ़ा trigonometric identities के बारे में। trigonometric identities के बारे में मैंने बताया कि वैसा trigonometric फंक्शन जो हर एक एंगल के लिए फॉलो करे वो आपका कहलाता है trigonometric identities के बारे में। तो trigonometric identities से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होता है जो कि आप ऑलरेडी क्लास टेन अलेवन में बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस भी कर चुके हैं, तो ज़्यादा मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, बट कुछ बेसिक बेसिक क्वेश्चन है जो अक्सर पूछ दिया जाता है, जो कि आप क्लास टेंथ में के भी एग्जाम में पूछा जाता है, अलेवन में भी पूछा जाता है, किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है। जैसे क्वेश्चंस के बारे में आपने बहुत ज़्यादा पढ़ा होगा, वन प्लस कॉस एक्स बटे में वन माइनस कॉस एक्स, ये इस टाइप का क्वेश्चन आपको बताना है कि इसका वैल्यू क्या होगा। इसका चार ऑप्शन आपको दे दिया जाता है, cos x plus cot x, cos x minus cot x होगा, या फिर minus cos x plus cot x होगा। इस तरीके से आपको चार पांच ऑप्शन दे दिया जाता है, आपको चूज करना होता है कि करेक्ट आंसर क्या होता है। कुछ इंपॉर्टेंट trigonometric identities है, तो जानते हैं trigonometric identities को हम लोग सॉल्व करते हैं trigonometric ratios के सपोर्ट से। तो one plus cos x by by में वन माइनस कॉस एक्स का आप आंसर जानते भी हैं बनाने के लिए कैसे इसका सॉल्यूशन होता है। तो इस प्रकार के कुछ बेसिक क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं जो बेसिक trigonometric identities से होते हैं, trigonometric ratios से होते हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चन का बहुत ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करने की आवश्यकता होती है। बाकी जो भी सारा फर्दर प्रॉब्लम हो या फिर मतलब बेसिक जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया आइडेंटिटीज, रिलेशन, identities के बारे में, फंक्शन के बारे में, रेशियोज के बारे में, ये अगर बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया तो आशा करता है कि जो मैं क्वेश्चन का प्रैक्टिसेस आपको भेजूंगा वो क्वेश्चन का प्रैक्टिसेस आपका हंड्रेड परसेंट कंप्लीट जरूर हो जाएगा, ताकि वो फर्दर आपके लिए प्रॉब्लम ना करे और आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन में बहुत हद तक बेहतर कर सके। और मैं एक और नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा इस टॉपिक पे जिसमें हम लोग trigonometric रेशियो identities के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डील करेंगे, यानी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को वीडियोज़ के जरिए से प्रैक्टिस करेंगे और फिर उसके पीडीएफ से आप आपको प्रैक्टिस करवाएंगे ताकि आप इस पार्ट में बेहतर हो जाए। गाइस वीडियो को एंड करते हैं, बट वीडियो एंड करने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि फर्दर फ्यूचर तमाम सारे अपडेट, तमाम सारे लेक्चर्स का जो वीडियोज है वो आपको टू द टाइम अवेलेबल हो सके।